नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। लगातार Bihar की राजनीति को लेकर के हम आपके सामने जो तथ्य रख रहे हैं, जो बयान रख रहे हैं और जिस तरह से सरकार के भीतर चल रहा है, उन चीज़ों को रखने के बाद ये बातें साफ नज़र आने लगी है कि सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। एक बार फिर से मामला उलझता हुआ दिख रहा है और सरकार के भीतर दोनों ही जो बड़े घटक दल हैं उनके साथ और तीसरे घटक दल कांग्रेस के साथ भी सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। कैबिनेट विस्तार और इन सारी बातों को लेकर के आपने सुना ही होगा कि क्या कुछ चल रहा था, लेकिन इन सब के बीच में जो अब बातें सामने आई हैं वो स्पष्ट बता रही हैं कि सरकार के भीतर अब सहमत का खेल चल रहा है और इस सहमत के खेल में कहीं ना कहीं जब सबसे बड़ी पार्टी, जिस तरह से आपने देखा होगा कि इसके पहले भी चीज़ें सामने नज़र आई थी और उन पर एक बात साफ नज़र आ रही थी कि जिस तरह पूरा का पूरा मामला उलझ गया था और इस उलझन को सुलझाने के लिए एक बार फिर से लालू प्रसाद और नीतीश कुमार साथ बैठे थे। कांग्रेस ने भी उसका समर्थन किया था और सरकार कैसे चलेगी इस पर नीतीश कुमार ने फैसला किया था। लेकिन अब जिस तरह का नीतीश कुमार ने मूड बनाया है और जिस तरह के फैसले कर रहे हैं, उसे साफ लग रहा है कि वो इस जरा सा भी इस बात से भयभीत नहीं है कि सरकार रहे या जाए। नीतीश कुमार ने एक बार फिर से फैसले लेने शुरू कर दिए हैं और इनके फैसले ऐसे हैं जिससे हो सकता है कि नाराज़गी किसी और की हो, उससे कोई मतलब नहीं है। और राष्ट्रीय जनता दल की नाराज़गी खास करके और कांग्रेस की नाराज़गी से नीतीश कुमार ने अब पल्ला झाड़ लिया है। उन, उनका ये मानना है और अब तक जो उनके राजनीति और सियासत का सरकार चलाने का तरीका रहा है वो इसी तरह का रहा है। वो इस बात से ज़रा भी इल्म नहीं करते कि कौन क्या सोच रहा है, वो जिस रास्ते निकलते हैं उसी रास्ते चलते हैं। सात निश्चय योजना के तहत आपको याद होगा कि जब 2015 में नीतीश कुमार ने ये बातें कही थी, उसके बाद से सात निश्चय पार्ट टू भी उन्होंने लाया और तब वो भारतीय जनता पार्टी के साथ थे। इसको लेकर के विवाद भी हुए थे, लेकिन नीतीश कुमार ने इधर से उधर ज़रा टस से मस नहीं हुए। अब इन सारी बातों को लेकर के वर्तमान जो परिस्थितियां बनी हैं उसमें आपने देखा होगा कि बेंगलोर में जो दूसरी मीटिंग हुई थी महागठबंधन के साथियों की, जिसमें एनडीए नाम दिया गया था और 26 दल इसमें शामिल हुए थे, उसके बाद नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। लेकिन ये बातें वो हैं जो सामने से नज़र आ रही हैं। उससे पहले ही नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच अनबन हो गई थी।
आपको बताएं कि इस अनबन का ही कारण था कि तेजस्वी यादव ने सब कुछ छोड़ छाड़ करके और विदेश जाना उचित समझा। इस बीच वो चाहते थे कि मामला कुछ हल्का हो जाए तो फिर से इस पर चर्चा की जाए, लेकिन नीतीश कुमार फिर हमने बता रहे हैं कि टस से मस नहीं हुए। नीतीश कुमार ने जिस तरह से उनके विदेश जाते ही उनके विभाग के 500 बदलियों को निरस्त कर दिया, उसके बाद तो सिलसिला लगातार जारी रहा। आपने देखा होगा शिक्षा विभाग में जो कुछ भी चल रहा है और जिस तरह से मंत्री से ज़्यादा अफसर चर्चा में हैं, तो वहीं एक बार फिर से तेजस्वी यादव के एक और मंत्री पर ये उनके आदेश को निरस्त करने के साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि इस मामले में भारी अनियमितता हुई है, जिसके कारण नीतीश कुमार ने इसे निरस्त कर दिया है। ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं साफ लग रहा है कि तेजस्वी यादव ने हथियार डाल दिया है। लंबे समय के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में कुल 35 एजेंडों पर मुहर लगी। नगर विकास विभाग के तहत सात निश्चय के तहत आरा के जल निकासी के लिए 77 करोड़ रुपए की स्वीकृति मिली। पथ निर्माण के तहत बेतिया नरकटियागंज गौनाहा बाजार सड़क के लिए चौहत्तर पॉइंट चार दो करोड़ की राशि की स्वीकृति मिली। मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना के तहत पाँच प्रमंडल मुख्यालय गया, दरभंगा, पटना, मुजफ्फरपुर में मही, महिला छात्रावास की बात की गई। तो इसी तरह से और भी कई तरह के फैसले लिए गए और इन फैसलों में एक बात साफ नज़र आई कि क्या कुछ करना है और सरकार क्या करेगी। इन्हीं सब बातों को लेकर के जब नीतीश कुमार ने फैसला किया तो साफ नज़र आया कि इस फैसले में नीतीश कुमार ने किसी को तरजीह नहीं दिया। यहाँ तक कि इस पूरे मामले में एक बात साफ नज़र आई कि नीतीश कुमार जो फैसला कर रहे हैं उस पर सिर्फ आपको सर हिलाना है और वो भी हाँ में। कैबिनेट की बैठक में Bihar सूचना आयोग के पूर्व से सृजित पदों के अतिरिक्त विभिन्न कोटि के कुल पाँच पदों की स्वीकृति दी गई। राज राजकीय सभी चिकित्सा महाविद्यालयों, अस्पतालों और सदर अस्पताल में शौचालय, स्नानघर के निर्माण हेतु सुलभ इंटरनेशनल को कार्य दिया गया, अनुमति उसकी हो गई। डॉक्टरों की सेवा बर्खास्त की गई है। अशोक कुमार सिंह, रवि कुमार, आनंद कुमार की सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास योजना के तहत 1735 विस्थापित परिवारों को आवास का लाभ दिए जाने की निर्णय लिए गए हैं। इसके साथ साथ आपको बता दें कि कृषि यंत्रीकरण योजना चालू वित्तीय वर्ष में कार्य हेतु 119 करोड़ की निकासी की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें चल रही है। साथ ही आपको बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग के अंतर्गत राज्य सरकार के नियंत्रित विभिन्न आयोगों, बोर्डों के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्यगण के वेतन और मानदेय को लेकर Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यगण के वेतन के समान करने की स्वीकृति दी गई है। अब इस बदली हुई वर्तमान परिस्थिति में अगर नीतीश कुमार के साथ सरकार का हिस्सा रहना है तो नीतीश कुमार के नियमों पर चलना पड़ेगा, नीतीश कुमार के फैसलों को मानना पड़ेगा और अगर इसमें जरा सा भी कुछ हुआ तो नीतीश कुमार स्वतंत्र रहेंगे किसी भी तरह का फैसला लेने के लिए, जो पहले भी वो करते रहे हैं। अब इसका सीधा मतलब है कि कहीं ना कहीं एक लंबे समय के बाद नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जब सामने आते हैं तो ऐसा लगता है कि तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के सामने आत्मसमर्पण कर दिया है। कांग्रेस तो पहले ही हाथ खड़े कर चुकी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इसके आने वाले समय में दूरगामी परिणाम क्या होते हैं। नीतीश कुमार ने यह तय कर लिया है कि वो अपने फैसलों से टस से मस नहीं होंगे। ऐसी स्थिति में अगर समझौता करना है, आत्मसमर्पण करना है तो उनके घटक दल, साथी दलों को करना होगा। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।